दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि हम किस तरीके से purchase return और sales return की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर सकते हैं और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हम किस तरीके से purchase return with debit note और sales return with credit note की ट्रांजैक्शन अपने बिजी सॉफ्टवेयर के अंदर रिकॉर्ड करेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि purchase return with debit note आखिर होता क्या है। दोस्तों, अगर हम बात करें debit note की, तो debit note में अगर हमारा बिल ज्यादा बन जाता है तो उस केस में हम यहाँ पर अपने प्राइस को कम करा सकते हैं debit note की ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करके। लेकिन अगर हम बात करें purchase return with debit note की, तो यहाँ पर आप प्राइस के अलावा क्वांटिटी को भी यहाँ पर कम कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने किसी भी गुड्स को परचेज किया है, उस गुड्स के अंदर कोई भी डिफेक्ट है या फिर वो सामान आपका बिक नहीं रहा, सेल नहीं हो पा रहा, तो उस केस में आप उसे रिटर्न करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप purchase return with debit note का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। इसी तरीके से अगर किसी पार्टी को आपने गुड्स को सेल किया है और वो पार्टी आपको गुड्स को रिटर्न कर रही है किसी भी रीजन की वजह से, तो इस केस में आप जो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे वो रिकॉर्ड करेंगे sales return with credit note. यहाँ पर आपका प्राइस के साथ साथ क्वांटिटी और जीएसटी को भी लेस कर दिया जाता है। दोस्तों, अगर हम बात करें debit note और credit note की, तो यहाँ पर हम केवल प्राइस को कम कर सकते हैं, क्वांटिटी को माइनस नहीं कर सकते। मगर अगर हम बात करें purchase return with debit note, तो इन दोनों ही केस में हम यहाँ पर क्वांटिटी के साथ साथ प्राइस को भी कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन दोनों ही ट्रांजेक्शन को किस तरीके से आप बिजी के अंदर रिकॉर्ड करेंगे, आइए जानते हैं।
दोस्तों, purchase return और sales return की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने से पहले मैं आपको अपना स्टॉक दिखाना चाहूंगा। डिस्प्ले के अंदर आने के बाद हम यहाँ से स्टॉक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोजिंग स्टॉक के नाम से आपके सामने एक ऑप्शन आएगा। इस पर आप जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैलेंस ओनली का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर ऑल आइटम्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रेजेंट में हमारे पास जो अभी स्टॉक है वो आईफोन का 10 पीसेस यहाँ पर आप देख सकते हैं और जे सेवन का आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 पीसेस हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हम जो यहाँ पर रिटर्न करने वाले हैं वो आईफोन 15 10 क्वांटिटी जो हमें दिखाई दे रही है, इसमें से हम 5 पीस को यहाँ पर रिटर्न करने वाले हैं। इसी तरीके से अगर हम सेल्स की बात करें तो हमने यहाँ पर आइटम को सेल भी कर रखा है, मैं वो भी एक बार आपको दिखाना चाहूंगा। हम स्कैप करके एक बार यहाँ से बाहर आएंगे और बाहर आने के बाद हम यहाँ से चले जाएंगे अकाउंट्स बुक के अंदर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा डे बुक। इसको सेलेक्ट करते हुए आप यहाँ पर नो कर सकते हैं और यहाँ पर आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे रिसिप्ट की ट्रांजैक्शन अभी हमें दिखाई दे रही है। हम यहाँ पर F2 की प्रेस करेंगे और यहाँ पर डेट डालेंगे एक चार से दो चार दो हज़ार चौबीस की ट्रांजैक्शन को। यहाँ पर जैसे हम ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी सारी ट्रांजैक्शन यहाँ पर दिखाई दे रही है और हमने यहाँ पर एक सेल्स की ट्रांजैक्शन कर रखी है कृष्णा इंडस्ट्रीज को। इसे मैं एक बार एंटर करके आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर माउस बेचा हुआ है 10 पीस, जो कि दो सौ सैंतालीस रुपए का विद जीएसटी इसमें इंक्लूडेड है। हम इसमें से लगभग दो क्वांटिटी रिटर्न लेने वाले हैं। तो चलिए इन दोनों ही ट्रांजेक्शन को कैसे रिकॉर्ड करते हैं आइए जानते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर purchase return की ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने वाले हैं, तो उसके लिए स्कैप करके हम लोग यहाँ से बाहर आएंगे बाहर आने के बाद आपको आना है ट्रांजेक्शन्स के ऊपर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा purchase return का। जैसे ही आप यहाँ पर purchase return पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है ऐड का, जिसमें आप अपनी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करेंगे। दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है मॉडिफाई का। अगर आपने यहाँ पर purchase return की कोई भी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर रखी है तो आप उसके अंदर मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पर लिस्ट का, यानी जितनी भी आपने purchase return की ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर रखी है वो सारी लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने वाले हैं, उसके लिए हम यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो ऐड वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर purchase return debit note voucher के नाम से आपके सामने विंडो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी पार्टी को सेलेक्ट करना है। एंटर करते हुए हम यहाँ पर सबसे पहले अपने परचेज टाइप को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं लोकल आइटम वाइज और उसके बाद यहाँ पर हमें अपनी पार्टी को सेलेक्ट करना है तो स्पेस की प्रेस करते हुए यहाँ पर हमें सबसे पहले अपनी पार्टी को सेलेक्ट करना होगा। तो जैसे हम purchase return कर रहे हैं तो हमारे केस में हमारी जो पार्टी है वो है दीपक। तो यहाँ से हम दीपक को सेलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे और एंटर करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक वार्निंग दिखाई दे रही है जिसमें आपको बताया जा रहा है कि आपकी जो पार्टी है वो यहाँ पर अनरजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर हम इसे यस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको अपने वाउचर का नंबर डालना हो, यानी आपने जब परचेज किया था तो उसका जो बिल नंबर था वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो हमारे केस में जो हमारा इनवॉइस नंबर है वो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं। तो दोस्तों वाउचर नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर एंटर की प्रेस करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आपकी वाउचर डेट दिखाई देगी। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे ही आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका परचेज अमाउंट और आपका सी जीएसटी और एस जीएसटी अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा जितना आपने यहाँ पर परचेज किया था। यहाँ पर आपको ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने ऑप्शन आएगा कॉपी आइटम डिटेल का। यहाँ पर आपको येस पे क्लिक करना है। येस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने जो भी आइटम यहाँ पर परचेज किया था वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। हमने यहाँ पर आईफोन 15 परचेज किया था, क्वांटिटी थी 10 पीस। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल प्राइस हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है जिसमें जीएसटी हमारा इंक्लूडेड है। और उसके बाद यहाँ पर आप कितने पीस को यहाँ पर रिटर्न करने वाले हैं उतने पीसेस आपको यहाँ पर टाइप करने हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर रिटर्न करने वाले हैं दो पीस को, और दो पीस डालते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर इसका प्राइस दिखाई दे जाएगा। आपको केवल एंटर एंटर करके इस एंट्री को यहाँ पर रिकॉर्ड करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जीएसटी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है जिसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी अमाउंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है और दो पीस का जो फाइनल अमाउंट हमारा बना है वो दो लाख चालीस हजार पॉइंट टू रुपीज यहाँ पर बना है। तो हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करते हुए यहाँ पर F2 की मदद से इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपसे यहाँ पर मांगा जा रहा है सप्लाई क्रेडिट नंबर। तो मान लीजिए हम यहाँ पर डाल देते हैं वन और उसके बाद यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको मेथड ऑफ एडजस्टमेंट को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर स्पेस की प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर बिल नंबर आपको दिखाई देगा। इसे सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर एंटर की प्रेस करना है और उसके बाद यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों इतना करने के बाद आपको यहाँ पर येस वाले बटन पर क्लिक करना है और इस वाउचर को यहाँ पर सेव कर देना है। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो आइटम था वो यहाँ से रिटर्न हो चुका है। हम एक बार स्कैप करके बाहर आ जाते हैं और यहाँ पर आने के बाद हम यहाँ पर डिस्प्ले मोड रिपोर्ट में जाएंगे। यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक में एक बार हम यहाँ पर अपने स्टॉक को चेक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो स्टॉक है यहाँ पर आठ पीस हमारे पास अभी बचा है, जबकि हमारे पास आईफोन के यहाँ पर टेन पीस की क्वांटिटी अवेलेबल थी। अब बात करते हैं sales return की। मान लीजिए किसी पार्टी को आपने गुड्स को सेल किया था और वो पार्टी किसी डिफेक्ट की वजह से उसको रिटर्न कर रही है, तो उसकी आप एंट्री किस तरीके से पास करेंगे आइए जानते हैं। उसके लिए आपको उसके आप की प्रेस करते हुए बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद आपको ट्रांजैक्शन में यहाँ पर आप देख सकते हैं sales return के नाम से आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वही तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, ऐड का, मॉडिफाई का और लिस्ट का। तो हमें यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ना है। ऐड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर एंटर करते हुए नीचे आ जाना है। तो यहाँ पर हमने जो गुड्स को बेचा था वो आईजीएसटी के हिसाब से बेचा था, तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे सेंट्रल आइटम वाइज और इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का नेम सेलेक्ट कर लेना है। तो हमारी जो पार्टी है वो यहाँ पर कृष्णा इंडस्ट्रीज थी, तो हम इसे सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हमें अपना वाउचर नंबर टाइप कर देना है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं Excel slash two slash two zero two four minus two five, ये हमारा वाउचर नंबर था। इसके बाद हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी वाउचर डेट आपको दिखाई दे रही है, यानी किस डेट पर आपने इस ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड किया था। एक चार दो हजार चौबीस को हमने यहाँ पर सेल की थी। उसके बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका सेल अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो कि है दो हजार चार सौ पिछहत्तर रुपए। इसके बाद हमें यहाँ पर एंटर की प्रेस करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आईजीएसटी अमाउंट भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हमें केवल ओके वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसे येस कर देना है। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं माउस हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो हमने यहाँ पर सेल किया था, टेन पीस सेल किया था। मान लीजिए दो पीस हमें यहाँ पर रिटर्न आ रहा है तो हम यहाँ पर दो पीस को सेलेक्ट करते हुए एंटर की प्रेस करेंगे और यहाँ पर हमने वन परसेंट का इसे डिस्काउंट दिया था, तो यहाँ पर इसको सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर प्राइस दिखाई दे जाएगा। आपको एंटर एंटर करके इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको F2 की प्रेस करते हुए इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट करना है। यहाँ पर आपको स्पेस प्रेस करना है, एडजस्टमेंट विंडो ओपन करनी है, वापस से स्पेस प्रेस करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका बिल नंबर आपको दिखाई देगा। इसे सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओके वाले बटन पे क्लिक करने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो रिटर्न अमाउंट वो आप यहाँ पर देख सकते हैं पांच सौ चौरासी पॉइंट दस रुपए का यहाँ पर क्रेडिट अमाउंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको हम यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांसपोर्ट और व्हीकल नंबर हमने कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर नहीं डाली थी। फिलहाल हम इसे यहाँ ओके करेंगे और उस वाउचर को यहाँ पर सेव कर देंगे। दोस्तों वाउचर हमने यहाँ पर सेव कर लिया। अब हम चलते हैं अपने स्टॉक के ऊपर। तो स्कैप करते हुए यहाँ से हम बाहर जाएंगे, यहाँ से आएंगे डिस्प्ले के अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोजिंग स्टॉक हमें दिखाई दे रहा है। इसको सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर F2 की प्रेस करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं माउस हमारे पास दो पीस यहाँ पर रिटर्न आ चुका है जो कि अभी हमने पार्टी से यहाँ पर रिटर्न लिया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिजी के अंदर purchase return with debit note and sale return with credit note का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।